हेलो गाइज, आप देख रहे हैं SK11EXPERT का यूट्यूब चैनल और आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं जो आपको पाकिस्तान वनडे कप का यहाँ पर KHP vs NOR के बीच में जो मैच खेला जाता दिखेगा, इस मैच के बारे में गाइज हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। फुल प्रीव्यू गाइज आपको इस मैच के रिलेटेड इस वीडियो में जानने को मिलेगा, ठीक है। हम दोनों टीम्स के यहाँ पर दोनों टीम्स का प्रोबेबल प्लेइंग 11 डिस्कस करेंगे, फिर गाइज हम अच्छे से स्टैट्स डिस्कस करेंगे और साथ में गाइज मैं आपको यहाँ पर differential picks, grand league picks सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और गाइज आपके लिए एक बहुत अच्छी फैंटेसी एप्लीकेशन में 1000 का फ्री गिव अवे भी है, तो उसके बारे में भी आप, मैं आपको जानकारी दूंगा इस वीडियो में, तो आप वीडियो में गाइज बने रहें। बाकी वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस मैच की फाइनल टीम अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, तो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो गाइज मैं आपको बता दूं, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक करें और हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लें, फाइनल टीम अपडेट आपको वहाँ पर मिल जाएगी। अब चलिए गाइस इस वीडियो को मैं यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले मैं आपको गिव अवे के बारे में ही बता देता हूँ, उसके बाद ही हम मैच के बारे में अच्छे से बात करेंगे। तो गाइस ये जो आपके लिए 1000 का फ्री गिव अवे है, ये कल के बिग बैश लीग के मैच में है, ठीक है। ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, दो टीम्स के साथ यहाँ पर आपके पास फ्री एंट्री है, आप दो टीम्स यहाँ पर डाल सकते हैं गाइस। और ये गिव अवे आपके लिए फैनअड्डा फैंटेसी एप्लीकेशन में है, ठीक है। फैनअड्डा गाइस बहुत अच्छी फैंटेसी एप्लीकेशन है जिसमें आपको बहुत कम कंपटीशन मिलता है और एंट्री फी भी बहुत कम मिलता है गाइस। आप देख सकते हैं 19 और 12 रुपये में आप यहाँ पर ग्रैंड लीग और मिनी ग्रैंड लीग कॉन्टेस्ट खेलकर काफ़ी अच्छा जीत सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर गाइस रेगुलर फैंटेसी तो अवेलेबल है ही, साथ में इनके पास एक और अच्छा फैंटेसी का फीचर है जो कि मास्टर फैंटेसी का है, जिसमें से आपको 5 प्लेयर का ऑप्शन मिलता है और 5 प्लेयर में से गाइस किसी एक प्लेयर को सिलेक्ट करके आप यहाँ पर एक प्लेयर के साथ मास्टर फैंटेसी खेलकर काफ़ी तगड़ा जीत सकते हैं, ठीक है। तो ये मास्टर फैंटेसी का गाइस फीचर काफ़ी तगड़ा है फैनअड्डा में, तो अगर आप अभी तक फैनअड्डा में नहीं खेल रहे हैं तो आप लोग जरूर खेलिएगा गाइस, आपके लिए फ्री गिव अवे भी है। साथ में जो मास्टर फैंटेसी वाला फीचर है आप वो जरूर एक बार खेल कर देखें, ठीक है। मुझे पूरी उम्मीद है वो फीचर आपको डेफिनेटली पसंद आएगा और काफ़ी अच्छा विनिंग आप वहाँ पर मास्टर फैंटेसी से फैनअड्डा में कर पाएंगे, ठीक है। तो आपको फैनअड्डा का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस यहाँ पर लिंक को जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। अब चलिए गाइज मैच के बारे में हम यहाँ पर बात करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर पॉइंट्स टेबल देख सकते हैं गाइज पाकिस्तान कप का, ठीक है। यहाँ पर जो KHP की टीम है यानी कि खैबर पख्तूनख्वा की, ये 5वें नंबर पर है, 5 में से 2 मैच जीती है और 3 मैच हारी है। वहीं पर नॉर्दर्न की टीम 5 में से 3 मैच जीतकर तीसरे नंबर पर है, ठीक है। तो यहाँ पर गाइस दोनों टीम्स अभी तक टूर्नामेंट में डिसेंट खेली है। नॉर्दर्न की टीम थोड़ा सा बेटर खेली है केपी के मुकाबले, लेकिन मेरे हिसाब से गाइस अगर आप बैलेंस टीम बनाकर चलेंगे, ठीक है, तो वही आपके लिए बेटर रहेगा, ठीक है। किसी हम टीम को ये नहीं बोल सकते कि कोई टीम ज़्यादा बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, ठीक है, इसलिए बैलेंस टीम बनाना ही हमारे लिए बेटर रहेगा। अब चलिए गाइस यहाँ पर सबसे पहले हम प्लेइंग इलेवन डिस्कस कर लेते हैं कि क्या प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन KHP टीम की हो सकती है। तो इनके लिए गाइज आपको वकार अहमद के साथ साहिबजादा फरहान ओपनिंग करते दिख सकते हैं। वन डाउन पर कामरान गुलाम आ सकते हैं, टू टू डाउन पर खुशदिल शाह, थ्री डाउन पर मोहम्मद हैरिस, फोर डाउन पर मोहम्मद सरवर, फाइव डाउन पर खालिद उस्मान, सिक्स डाउन पर साजिद खान इनके कैप्टन। फिर इनके तीन बॉलर हैं मोहम्मद इमरान, मोहम्मद आमिर खान और ईशानुल्लाह, ठीक है। तो ये प्लेइंग इलेवन गाइज आपको के एच पी टीम का खेलता दिख सकता है। अब चलिए गाइज यहाँ पर हम स्टैट्स पर आते हैं। ये यहाँ पर आप KHP टीम के गाइज यहाँ पर स्टैट्स देख सकते हैं, पांचों मैचेस की ये कंप्लीट स्टैट्स है। ये बैटिंग का स्टैट्स है गाइज, ये बॉलिंग का स्टैट्स है। अभी तक KHP टीम के लिए जो जो प्लेयर खेला है हर एक प्लेयर का स्टैट्स इसमें अवेलेबल है गाइज, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इनके top run scorer Kamran Ghulam है, पांच मैच में 317 रन इन्होंने किए 105 के एवरेज के साथ। बाकी वकार अहमद ने पांच मैच में 215 रन किए 43 के एवरेज के साथ। खुशदिल शाह ने चार मैच में बिरासी किए 20 के एवरेज के साथ। उसके अलावा गाइज यहाँ पर किसी प्लेयर का परफॉर्मेंस कुछ ज़्यादा खास नहीं रहा है, ठीक है। बाकी अगर आप बॉलिंग के स्टार्ट्स पर फोकस करेंगे तो ईशान उल्ला के नाम पर पांच मैच में दस विकेट है, ये टीम के टॉप विकेट टेकर है। इनके अलावा साजिद खान पांच मैच में पांच विकेट, खालिद उस्मान पांच मैच में पांच विकेट, मोहम्मद इमरान चार मैच में चार विकेट, ठीक है, और मोहम्मद आमिर खान के नाम पर दो मैच में तीन विकेट है, ठीक है। और भी प्लेयर के यहाँ पर हर एक प्लेयर के स्टैट्स अवेलेबल हैं, आपको जिनका स्टैट्स देखना हो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब चलिए गाइस हम दूसरी टीम नॉर्दर्न पर आते हैं, उनका प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन डिस्कस करते हैं। तो नॉर्दर्न टीम के लिए आपको हैदर अली के साथ जिसन मलिक ओपनिंग करते दिख सकते हैं। वन डाउन पर उमर अमीन इनके कैप्टन आ सकते हैं, टू डाउन पर मुबासिर खान, थ्री डाउन पर रोहेल नजीर इनके विकेट कीपर, फोर डाउन पर उमर अकमल, फाइव डाउन पर आमिर जमल, सिक्स डाउन पर मेहरान मुमताज, फिर इनके तीन बॉलर उमेर खान, उस्मान खान सिनवारी और कासिफ अली, ठीक है। तो ये आपको गाइस नॉर्दर्न टीम का प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन खेलता दिख सकता है। बाकी आप इनके स्टैट्स पर आते हैं गाइस, तो ये यहाँ पर आप नॉर्दर्न टीम के गाइस हर एक प्लेयर का पांचों मैचेस का कंप्लीट स्टैट्स देख सकते हैं। ये बैटिंग का स्टैट्स है और ये बॉलिंग का स्टैट्स है। अगर आप बैटिंग के स्टैट्स पर फोकस करेंगे तो इनके टॉप रन स्कोरर है इनके कैप्टन उमर अमीन, पांच मैच में 303 रन इन्होंने किए पचहत्तर के कमाल के एवरेज के साथ। बाकी मुबासिर खान ने पांच मैच में 190 रन किए सैंतालीस के एवरेज के साथ। उमर अकमल ने पांच मैच में एक सौ चौरासी किए छियालीस के एवरेज के साथ। हैदर अली ने पांच मैच में दो सौ इक्कीस रन किए चौवालीस के एवरेज के साथ। जीसन मलिक ने पांच मैच में एक सौ बिरासी किए छत्तीस के एवरेज के साथ। रोहिल नजीर ने पांच मैच में एक सौ पंद्रह किए अट्ठाईस के एवरेज के साथ, ठीक है। बाकी अगर आप यहाँ पर बॉलिंग के स्टैट्स पर फोकस करेंगे तो यहाँ पर मेहरन मुमताज पांच मैच में सात विकेट, ठीक है, और यहाँ पर आमिर जमल पांच मैच में सात विकेट, ये दोनों टीम के टॉप विकेट टेकर हैं। बाकी इनके अलावा उस्मान खान सिनवारी के नाम पर पांच मैच में पांच विकेट है, उमेर खान के नाम पर चार मैच में पांच विकेट है, मोहम्मद मूसा के नाम पर तीन मैच में चार विकेट है जो कि लास्ट मैच नहीं खेले थे, कासिफ अली एक मैच में तीन विकेट, ठीक है। उसके अलावा गाइज यहाँ पर अथर महमूद एक मैच में चार विकेट, ये भी लास्ट मैच नहीं खेले थे, ठीक है। तो यहाँ पर गाइज जो प्लेयर लास्ट मैच नहीं खेले थे उनका भी स्टैट्स अवेलेबल है। बाई चांस कोई आपको नया प्लेयर खेलता दिखता है तो आप उनके बारे में भी यहाँ से जानकारी ले सकते हैं।
तो गाइज इस मैच के रिलेटेड जितना भी हमें डेटा स्टैट्स यहाँ पर हमें डिस्कस करना था, सब कुछ हमने एकदम अच्छे से डिस्कस कर लिया है, सब कुछ मैंने एकदम अच्छे से आपको डिटेल में बता दिया है। तो होपफुली गाइज वीडियो आपको पसंद आ रही होगी। अगर गाइज आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि गाइज एक लाइक बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है आपके लिए रेगुलर वीडियोज़ बनाने के लिए। साथ में अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी ऑन कर ले, ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब चलिए गाइज यहाँ पर हम अपनी ड्रीम इलेवन की टीम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले गाइस विकेट कीपर सेक्शन पर आएंगे, जहां पर आपको तीन प्लेयर खेलते दिख रहे हैं, रोहेल नजीर, मोहम्मद हैरिस और उमर अकमल, ठीक है। रोहेल नजीर और मोहम्मद हैरिस थ्री डाउन आएंगे, ठीक है, अपनी अपनी टीम के लिए, साथ में विकेट कीपिंग भी करेंगे दोनों। Umar Akmal as a batter खेल रहे हैं फोर डाउन पर, ठीक है। अभी तक सबसे अच्छा टूर्नामेंट में उमर अकमल खेले, लेकिन गाइज यहाँ पर मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट ऑप्शन आपके लिए रोहेल नजीर है, ठीक है। काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं गाइज, टेक्निक टेक्निक इनके पास बहुत अच्छी है, इनको टीम अगर ऊपर बैटिंग कराए तो ये और भी अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। मुझे काफ़ी पसंद है रोहेल नजीर, इनकी कैप्टनसी में ही पाकिस्तान की टीम अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देकर गई थी, ठीक है। तो मैं इनको टीम में जगह दूंगा, मेरे लिए नंबर वन चॉइस ये है। सेकंड चॉइस आपको मैं उमर अकमल रिकमेंड करूंगा, जिनके पास काफ़ी एक्सपीरियंस है, काफ़ी इंटरनेशनल मैचेस खेलने का भी, ठीक है। तो आपके पास सेकंड ऑप्शन ये है। थर्ड ऑप्शन मैं मोहम्मद हैरिस को रिकमेंड करूंगा। हैरिस गाइस अभी रिसेंट में पाकिस्तान के लिए आपने इनको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में खेलते देखा था, जहां पर काफ़ी इंप्रेसिव थे, ठीक है। ये तेज़ी में खेलना पसंद करते हैं गाइस, ठीक है, लेकिन मेरे हिसाब से ओडीआई से अच्छा ये टी ट्वेंटी I में खेल सकते हैं, इसलिए मैं अभी उतना हैरिस को रिकमेंड नहीं करूंगा, ठीक है। अब आते हैं बैटर सेक्शन पर, जहां पर आपको हैदर अली मिलेंगे ओपनिंग पर, खुशदिल शाह मिलेंगे मिडल मिडल ऑर्डर में, साथ में ये आपको बॉलिंग भी करके देंगे। फरहान आपको मिलेंगे ओपनिंग पर, जिनका परफॉर्मेंस अभी तक अच्छा नहीं आया है, लेकिन प्लेयर अच्छे हैं। उमेर आमीन टीम के टॉप रन स्कोरर हैं, नॉर्दर्न टीम के कैप्टन भी है, वन डाउन पर आपको मिलेंगे, ठीक है। बाकी कामरान गुलाम, इनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा आया, ठीक है। ये KHP टीम के गाइस टॉप रन स्कोरर है कामरान गुलाम, जो कि आपको वन डाउन पर मिलेंगे, ठीक है। बाकी नीचे से डब्लू अहमद का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा आया ओपनिंग पर, ठीक है। जीसन मलिक अच्छे प्लेयर हैं ओपनिंग पर, आपके लिए ये भी डिफरेंशियल अच्छे बन सकते हैं। तो गाइस बैटर सेक्शन में ऑप्शन बहुत सारी है। मैं सबसे पहले खुशदिल शाह को लूंगा, जो कि बैटिंग बॉलिंग आपको दोनों से पॉइंट्स देंगे। नेक्स्ट मैं उमर आमीन को लूंगा, जो कि नॉर्दर्न टीम के टॉप रन स्कोरर हैं। फिर नेक्स्ट गाइस मैं कामरान गुलाम को लूंगा, जो कि KHP टीम के टॉप रन स्कोरर हैं। तो ये तीनों बैटर्स को तो गाइज मैं लूंगा ही। फिर आपके पास ऑप्शन आते हैं हैदर अली, जो कि थोड़े से इनकंसिस्टेंट है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर काफ़ी अच्छा खेलने आपको ओपनिंग पर मिल जाएंगे। अभी आपको अभी इनको इंटरनेशनल एक्सपीरियंस भी हो चुका है खेलने का, तो आप इनको ले सकते हैं। साहिबजादा फरहान फरहान का अच्छा फॉर्म नहीं चल रहा है, वैसे प्लेयर अच्छे हैं, ग्रैंड लीग में आप इनको ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। बाकी नीचे से गाइज यहाँ पर डब्लू अहमद अच्छे प्लेयर हैं, ओपनिंग पर अच्छा खेले हैं, आपके लिए डिफरेंशियल बन सकते हैं, ग्रैंड लीग टीम में जरूर ट्राई कर सकते हैं। जीसन मलिक आपके लिए स्मॉल लीग के भी अच्छे चॉइस बन सकते हैं गाइज, अच्छे प्लेयर हैं, टेक्निक सॉलिड है, अच्छा कर सकते हैं, ओपनिंग पर है, तो आपके लिए कमाल के डिफरेंशियल बन सकते हैं, ध्यान रखिएगा जीसन मलिक का, ठीक है। लेकिन मैं अभी के लिए तीन ही बैटर्स के साथ जा रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं, हम ऑलराउंडर सेक्शन पर आते हैं।
ऑलराउंडर सेक्शन पर गाइज आपको मुबासिर खान मिलेंगे टू डाउन पर, ठीक है, बैटिंग ऑलराउंडर हैं, अच्छा खेले अभी तक, साथ में बॉलिंग भी करते हैं, ठीक है। बाकी खालिद उस्मान बॉलिंग ऑलराउंडर आपको मिलेंगे फाइव डाउन, फाइव डाउन पर, जिन्होंने अभी तक विकेटें ठीक निकाली है, साथ में ये कुछ रन्स करना भी जानते हैं। तो गाइज मैं दोनों ऑलराउंडर्स को अपनी टीम में जगह दूंगा, मेरे हिसाब से दोनों इंपॉर्टेंट पिक्स हैं, दोनों को लेना बनता है। बाकी नेक्स्ट गाइज मोहम्मद सरवर अफरीदी का परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं है, मैं उतना नहीं रिकमेंड करूंगा। एस खान टीम के कैप्टन हैं, सिक्स डाउन पर आपको मिल जाएंगे, बॉलिंग ऑलराउंडर हैं, ठीक है, अभी तक बॉलिंग डिसेंट की है, आप ले सकते हैं, डिफरेंशियल पिक है। मेहरन मुमताज़ मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट पिक है, भले ही सिलेक्शन कम है, सिक्स डाउन आपको कुछ रन्स करके दे देंगे। साथ में अभी तक विकेटें अच्छी इन्होंने निकाली है गाइस, पाँच मैच में सात विकेट इनके नाम पर है, तो मैं इनको टीम में लेकर जा रहा हूँ। अब आते हैं बॉलिंग सेक्शन पर गाइस, जहां पर मोहम्मद मूसा अच्छे फास्ट बॉलर हैं, लास्ट मैच नहीं खेले थे, अगर खेलते हैं तो हंड्रेड परसेंट मेरी टीम में रहेंगे, लेकिन अभी के लिए लास्ट मैच नहीं खेले थे तो मैं नहीं ले रहा हूँ, ठीक है, ध्यान रखिए इस बात का। बॉलिंग सेक्शन में गाइज मेरे लिए जो number one and number second choice रहेंगे वो नीचे से यहाँ पर आमिर जमाल एंड ईसान उल्ला है। ईसान उल्ला टीम के टॉप विकेट टेकर है, केएचपी टीम के अच्छे फास्ट बॉलर हैं, जेन्युइन विकेट टेकर हैं। बाकी आमिर जमाल गाइज यहाँ पर यहाँ पर टीम के टॉप विकेट टेकर भी हैं, पांच मैच में सात विकेट हैं। साथ में गाइज ये फाइव डाउन पर रन्स करना भी जानते हैं। दोनों का सिलेक्शन कम है, लेकिन मेरे हिसाब से दोनों इंपॉर्टेंट पिक है, तो इन दोनों को मैं सबसे पहले टीम में अपनी जगह दूंगा। बाकी गाइज नेक्स्ट ऑप्शन में आपके पास मोहम्मद आमिर आते हैं, जिनका सिलेक्शन 73% है। I think इनको लोगों ने यहाँ पर जो पाकिस्तान के फास्ट बॉलर हैं मोहम्मद आमिर, उनको लोगों ने ये समझ लिया, लेकिन ये दूसरे मोहम्मद आमिर हैं गाइज, लेकिन ठीक बॉलर हैं, दो मैच में तीन विकेट है इनके पास, ले सकते हैं आप। उमेर खान स्पिनर है डिसेंट, मैं उतना नहीं रिकमेंड करूंगा। उस्मान खान सिनवारी अच्छे लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर हैं, जिनको डिफरेंट टी ट्वेंटी लीग्स के साथ पाकिस्तान टीम में भी खेलने का एक्सपीरियंस है, तो ये आपके लिए अच्छे डिफरेंशियल बन सकते हैं। बाकी इमरान खान सीनियर अगर खेलते हैं तो ये काफ़ी अच्छे फास्ट बॉलर हैं, जेन्युइन विकेट टेकर है, मैं अपनी टीम में जरूर लूंगा, लेकिन अभी नहीं खेल रहे तो मैं नहीं लूंगा। ए महमूद भी नहीं खेल रहे, एम इमरान को भी मैं ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूंगा, ठीक है। तो अपना फाइनल बॉलर गाइस आप एम आमिर या फिर यू खान सनवारी में से किसी एक को ले सकते हैं। मैं अभी के यू खान सिनवारी के साथ हूं, क्योंकि इनके पास इंटरनेशनल एक्सपीरियंस है, जिसके चलते बाई चांस मोहम्मद मूसा या फिर इमरान खान सीनियर खेलते हैं तो इन दोनों में से यहाँ पर किसी एक को तो मैं अपनी टीम में जरूर जगह दूंगा, ठीक है। अगर दोनों खेलते हैं तो मैं दोनों को टीम में लेने की ट्राई करूंगा, ठीक है। मोहम्मद मूसा कुछ रन्स भी कर सकते हैं, ठीक है, तो ये बात का भी ध्यान रखिए गाइस। तो अभी हमें अपना फाइनल प्लेयर लेना है। यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन में बैटर सेक्शन में हैदर अली है, ठीक है, जो कि ओपनिंग पर है। बाकी एक और प्लेयर है ओपनिंग पर डब्लू अहमद और एक और प्लेयर है ओपनिंग पर जीसन मलिक। तो तीन ओपनर्स हमारे पास ऑप्शन में है, ठीक है। विकेट कीपर सेक्शन से चाहे तो उमर अकमल को आप कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन मैं उतना नहीं ध्यान दे रहा हूँ, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन से एस खान है टीम के कैप्टन, जो कि बॉलिंग ऑलराउंडर है, हम इनको कंसीडर कर सकते हैं अपनी टीम में, ठीक है।
ये सब कुछ हमारे पास ऑप्शन है गाइस चार पांच, जिनमें से हम अपना फाइनल प्लेयर ले सकते हैं। बाकी गाइस मैं अपना फाइनल प्लेयर अभी एस खान को ले रहा हूँ, ठीक है। तो ये बनता है अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। आप इसमें सीवीसी के बेस्ट ऑप्शन की बात करूँ तो खुशदिल शाह आपके पास अच्छे ऑप्शन है, जो कि आपको यहाँ पर थ्री से फोर डाउन बैटिंग करते मिल जाएंगे, साथ में बॉलिंग करते आपको मिल जाएंगे स्पिन, ठीक है। ये आपके लिए अच्छे सीवीसी के ऑप्शन निकल कर आते हैं। इनके अलावा उमर आमिन बहुत अच्छे फॉर्म में है, ये आपके लिए अच्छे सीवीसी के ऑप्शन है, ठीक है। इन दोनों के अलावा गाइस डिफरेंशियल सीवीसी के ऑप्शन आमिर जमल है, जो कि फाइव डाउन पर आपको बैटिंग करके देंगे, साथ में विकेटें तो निकाल ही रहे रेगुलर, ठीक है। तो ये आपके लिए एक अच्छे यहाँ पर सीवीसी का ऑप्शन बनते हैं। तो ये तीन मुझे गाइस सबसे बेस्ट सीवीसी के ऑप्शन लग रहे हैं। इनके अलावा आपके पास वैसे कामरान गुलाम भी ठीक है, जिको जो कि अच्छा खेल रहे हैं, ठीक है। मे बी आप खालिद उस्मान को भी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है, वो भी ठीक ठीक करें गाइस। लेकिन मैं अभी के लिए अपनी कैप्टनसी खुशदिल शाह को दे रहा हूँ और वाइस कैप्टनसी गाइस आमिर जमल को दे रहा हूँ, जो कि थोड़ा डिफरेंशियल है। आपको सेफ जाना, उमर आमीन आपके लिए अच्छे सीवीसी का ऑप्शन बन सकते हैं और मे बी गाइस आप यहाँ पर कामरान गुलाम को भी कर सकते हैं, वो भी काफ़ी तगड़े फॉर्म में है, ठीक है। बाकी गाइस यहाँ पर ग्रैंड लीग के हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो ग्रैंड लीग के हिसाब से यहाँ पर मेहरन मुमताज़, रोहेल नजीर, ये सब अच्छे सीवीसी के ऑप्शन रहेंगे। तो ये बनता है गाइस अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। इसमें डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट टीम में चेंजेस होने वाली है, फाइनल टीम अपडेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। सो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए तो मैं आपको एक बार फिर से रिमाइंड करा दूँ, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं, फाइनल टीम अपडेट आपको वहाँ पर मिल जाएगी। बाई चांस गाइस अगर डिस्क्रिप्शन वाला लिंक काम ना करे तो आपको अपने टेलीग्राम में जाना है, सिंपली सर्च करना है at the rate S K eleven expert, आप कैपिटल लेटर में सर्च करिएगा। उसके बाद गाइस आपको दो दो टेलीग्राम चैनल मिलेगा। यहाँ पर ऊपर वाला चैनल फेक है, जो हमारा ओरिजिनल चैनल है उसमें छत्तीस सौ से ज़्यादा लोग ज्वाइन है, तो आपको इसी चैनल को ज्वाइन करना है गाइस। यही हमारा टेलीग्राम का ओरिजिनल चैनल है, जहाँ पर सब कुछ मैं आपको फ्री में प्रोवाइड करता हूँ, फ्री में फैंटेसी टीम अपडेट, साथ में फ्री में कमाल की Betting Prediction, सब कुछ गाइस आपको यहाँ पर एकदम फ्री में प्रोवाइड किया जाता है। तो आप अच्छे से देखकर हमारे ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल पर ही ज्वाइन करिएगा, ठीक है। जो एक फेक चैनल है उनमें ज्वाइन मत कर लीजिएगा, ठीक है। और साथ में गाइज आप यहाँ आपको एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक बहुत कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन 1WIN का भी लिंक मिलेगा, ठीक है। और 1WIN में मेरी लास्ट दो बिग बैश लीग मैचेस की आप विनिंग देख सकते हैं, जहां पर मेरा ओवरऑल प्रॉफिट सिक्सटी वन थाउजेंड का हुआ है, ठीक है। आपके सामने प्रूफ है गाइस। रेगुलर बेसिस पर मैं आपको Betting Prediction प्रोवाइड करता हूं और काफ़ी तगड़ा 1WIN से जीतता हूं गाइस। ऑलरेडी मैं यहां पर 1WIN से पिछले एक सालों से खेल रहा हूं और 26 Lakhs जीत चुका हूं और सारा विनिंग प्रूफ गाइस आपको पिंड मैसेज में मिल जाएगा, अगर आपको देखना हो तो आप देख सकते हैं। 1WIN गाइस एक कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन है जिसका आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप अभी तक नहीं खेल रहे तो लिंक को जरूर चेकआउट करिएगा गाइस और खेलना यहाँ पर स्टार्ट कर दीजिएगा, ठीक है। और डिटेल में 1WIN के बारे में जानना हो तो ऑलरेडी काफ़ी सारे वीडियोस मैं 1WIN के रिलेटेड यहाँ पर चैनल पर बना चुका हूँ, आप जाकर देख सकते हैं। तो बस गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही। होपफुली वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी और आपको पसंद आई होगी। अगर गाइस आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन करें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो बहुत जल्द गाइस मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।